नमस्कार दोस्तों, एग्ज़ाम अचीवमेंट पर मैं करुणा आज आप सभी के लिए लेकर आई हूँ सिंधु घाटी सभ्यता की कला, जिसको हम हड़प्पा कालीन सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं सिंधु और हड़प्पा इस दो नामों के पीछे की बात आपको बताना चाहूँगी। हड़प्पा सभ्यता इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले इस सभ्यता की जो खोज हुई थी वो हड़प्पा नगर से हुई थी, इस कारण इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि जिस नदी के किनारे इस सभ्यता का विकास हुआ या ये सभ्यता विकसित हुई वो नदी सिंधु थी, इसलिए इसको सिंधु नदी की घाटी में विकसित हुई सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का जो टाइम पीरियड है वो अधिकतर विद्वानों में मतभेद रहा है, जैसा कि हर समय रहता ही है। पुरानी किसी भी टाइम पीरियड को हम उठा लें, किसी भी सभ्यता का या कुछ भी, तो विद्वान एकमत नहीं होते। इसी तरह से सिंधु घाटी की सभ्यता का समय कोई 2700 से 1700 ईसा पूर्व मानता है तो कोई 2500 से 1500 ईसा पूर्व मानता है। मैं सिंधु घाटी की सभ्यता में आपके लिए कुछ पॉइंट्स लेकर के आई हूँ जिसके आधार पर आप लोग अपने नोट्स बना सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट वही है, सिंधु घाटी की सभ्यता का समय 2700 ईसा पूर्व से लेकर 1700 ईसा पूर्व। सेकेंड पॉइंट, सिंधु सभ्यता को इंडस वैली सभ्यता अंग्रेजी में कहते हैं। इसी के साथ एक चीज़ और बताना चाहूँगी, सिंधु घाटी की सभ्यता को हरिप्रिया ऋग्वेद में कहा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, सिंधु नदी की घाटी में यह सभ्यता पनपी, विकसित हुई और इन्हीं और फिर किन्हीं कारणों से विलुप्त हो गई। नेक्स्ट, ऋग्वेद में सिंधु सभ्यता को हरिप्रिया कहा गया है। सिंधु घाटी की सभ्यता चित्रलिपि कही जाती है। सिंधु सभ्यता की लिपि को बुस्ट्रोफेदम लिपि कहा जाता है। इससे पहले उर्दू की तरह बाएं से दाएं इस लिपि को लिखा जाता था और इसी कारण से बीबी लाल ने इस लिपि को बुस्ट्रोफेदम लिपि कहा। हड़प्पा टीले की खोज 1878 यानी कि 78 ईस्वी में श्री निगम ने की थी। इसका उत्खनन कार्य 1921 में दयाराम साहनी व माधव स्वरूप वत्स के द्वारा हुआ। हड़प्पा सभ्यता में खुदाई का कार्य हुआ और अवशेष प्राप्त हुए, इसलिए इसे सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता नाम दिया गया। हड़प्पा रावी नदी के तट पर पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में शाहीवाल जनपद में स्थित है। ये इस वक्त पश्चिमी पाकिस्तान में पड़ता है। हड़प्पा से लगभग चार सौ तिरासी मील या 640 किलोमीटर दूर मोहनजोदड़ो नामक स्थान पर भी उत्खनन कार्य हुआ। ये हड़प्पा सभ्यता का सेकंड नगर है, पहला हड़प्पा, दूसरा मोहनजोदड़ो।
मोहनजोदड़ो की खुदाई का कार्य राखलदास बनर्जी ने 1922 में किया। देखो दोस्तों, याद रखने के लिए याद रखिए आप कि 1921 हड़प्पा सभ्यता यानी कि हड़प्पा टीले की खुदाई हुई और जस्ट एक साल के बाद मोहनजोदड़ो की खुदाई हुई। ये शेष मूल रूप से सिंधु नाटी, सिंधु नदी की घाटी में स्थित हैं, इसलिए इस समय को सिंधु नदी की घाटी की सभ्यता भी कहते हैं। ये चीज़ मैं पहले आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला है। मोहनजोदड़ो के बारे में अगर मैं थोड़ा सा आपको बताऊं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा अवशेष मृत शरीर के या हड्डियों के मिले हैं, जिस कारण से इसको ये नाम दिया गया है। खुदाई से जो भवन प्राप्त हुए हैं उनमें पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया है, जिसका साइज़ सवा दस बाय पाँच बाय ढाई इंच यानी कि लंबाई दस पॉइंट पच्चीस है और चौड़ाई पाँच है और जो इसकी ऊंचाई है वो ढाई इंच है। इससे हमें पता चलता है कि पकाई गई ईंटों का प्रयोग भी आ, मोहन आ, इसमें सिंधु सभ्यता में किया गया है, जिस कारण से इसको पकाई गई ईंटों वाली सभ्यता भी कहते हैं। नेक्स्ट, यहाँ पर चाक पर बर्तन बनाए गए हैं और विशाल बर्तनों का भंडार यहाँ से प्राप्त हुआ है, जिन बर्तनों पर पॉलिश की गई है। इस तरह की पॉलिश किसी दूसरी सभ्यता में जल्दी से देखने नहीं मिलती। नेक्स्ट है, अधिकतर बर्तन लाल रंग की सतह वाले प्राप्त हुए हैं और उन पर काले रंग से चित्रांकन हुआ है। सबसे कम चित्रित मृदभांड, मृदभांड यानी मिट्टी से या मृदा से बने गए भांड यानी बर्तन, मिट्टी से बनाए गए बर्तन को मृदभांड बोलेंगे और बहुरंगी मृदभांड बहुत कम है। सिंधु सभ्यता का पूरे संसार को जो विवरण दिया गया वो 1924 में दिया गया और सर जॉन मार्शल व अर्नेस्ट मैक के द्वारा दिया गया। सिंधु सभ्यता में हाथ से बने बर्तन भी प्राप्त हुए हैं जो पक्की मिट्टी से बनाए गए हैं। सिंधु सभ्यता की चित्रकला का ज्ञान हमें चित्रित बर्तनों से प्राप्त होता है कि यहाँ पर चित्र भी बने थे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो व चहुंदड़ो ये तीनों स्थान आज की डेट में अगर हम देखें तो पाकिस्तान में है। चहुंदड़ो की खुदाई सन 1931 में एन जी मजूमदार के द्वारा हुई थी। चहुंदड़ो हड़प्पा मोहनजोदड़ो का तीसरा स्थल हो गया, यानी सिंधु घाटी सभ्यता के तीन स्थल हो गए, पहला हड़प्पा, दूसरा मोहनजोदड़ो और तीसरा चहुंदड़ो। सिंधु सभ्यता में सपाट मृदभांड अधिक संख्या में प्राप्त हुए हैं।
नेक्स्ट है, भारत में इस सभ्यता के जो अवशेष प्राप्त हुए हैं उनके बारे में अब हम बात करेंगे। तो लोथल चौथा नगर है, ये गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में है। साबरमती नदी है जिसके तट पर लोथल मिला है और लोथल की खोज या खुदाई या निरीक्षण करने का जो काम किया है वो किया है उन्नीस सौ तिरपन में रंगनाथ राव ने। रोपड़ इसकी पांचवी जगह है, रोपड़ पंजाब में है और इसकी खुदाई भी उन्नीस सौ तिरपन में यज्ञदत्त शर्मा ने कराई थी। यानी गुजरात की खुदाई भी उन्नीस सौ तिरपन में हुई है और रोपड़ की भी। और इसके साथ साथ कालीबंगा जो राजस्थान में ही है, इसकी खुदाई भी उन्नीस सौ तिरपन में ही हुई है और इसकी खुदाई की है अमलानंद घोष ने। बनावली हरियाणा में एक जगह है हिसार ज़िले में, जिसकी खोज उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आर एस बिस ने की है। आलमगीर उत्तर प्रदेश के मेरठ ज़िले में हिंडन नदी के तट पर है और इसकी खुदाई का काम या निरीक्षण उन्नीस सौ अट्ठावन में यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा किया गया है। राखीगढ़ी गुजरात में स्थित है, पीलीबंगन राजस्थान में है और मीटा नामक स्थान भी हरियाणा के भिवानी ज़िले में है। ये सभी वे सारे स्थल हैं जहाँ से हमें सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष या सिंधु घाटी सभ्यता वहाँ पर कभी थी, इसके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। यहाँ से प्राप्त मूर्तियों की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं है। हड़प्पा से दो कबंध मूर्तियाँ मिली हैं। कबंध होता है दोस्तों कंधे से आ, मतलब आवक्ष मूर्तियों में क्या होता है कि सर से लेकर के और पेट या कमर तक का हिस्सा दिखता है, लेकिन कबंध मूर्तियाँ उनको बोलते हैं जो आवक्ष मूर्तियाँ ही होती हैं, लेकिन उनके दोनों हाथ नहीं होते। तो जहाँ तक है आवक्ष और कबंध आपको समझ आया होगा। आवक्ष यानी कि फेस से लेकर के पेट या कमर तक का हिस्सा, और उसी आवक्ष मूर्तियों में से यदि उनके दोनों हाथों को हटा दिया जाए तो वो बोला जाएगा कबंध मूर्तियाँ। इनमें से एक मूर्ति लाल बलुआ पत्थर से बनी है। इस मूर्ति में हाथ, सिर व जंघाओं तक पैर नहीं है, केवल धड़ मात्र है, यानी कि इसके अंदर सिर नहीं है और हाथ भी नहीं है। इसकी बनावट में मांसलता व यथार्थता दिखाई गई है। मूर्ति के हाथ व सिर के स्थान पर सुराख मिले हैं। जैन संप्रदाय के आचार्यों का मानना है कि यह मूर्ति आदि तीर्थंकर की है। यह मूर्ति राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी हुई है और इसकी ऊंचाई लगभग 11 से 12 इंच है। हड़प्पा से जो दूसरी कबंध मूर्ति मिली है वो काले रंग के पत्थर से बनी हुई है और हिंदू धर्माचार्यों ने इसे नटराज की मूर्ति कहा है। यह मूर्ति शिल्प भी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है।
मोहनजोदड़ो से एक दाढ़ी वाले ध्यानी योगी की आवक्ष मूर्ति प्राप्त हुई है। आवक्ष मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया है। इस मूर्ति को हल्के गुलाबी चूना पत्थर, जिसको हम सेल कड़ी पत्थर भी बोल देते हैं, से बनाया गया है। यहाँ पर जो मनुष्य चित्रित किया गया है उसने शॉल ओढ़ी हुई है और उसके शॉल पर कुछ चित्रकारी की गई है, बेलबूटी बनाई गई है शॉल के किनारों पर, जिसको हम बोलते हैं त्रिफुलिया डिज़ाइन बनाया गया है। दाढ़ी वाले योगी के माथे पर एक पट्टी बंधी हुई है, जिस पट्टी को फिलेट कहते हैं। मूर्ति में दाढ़ी को इस तरह से बनाया गया है कि लगता है किसी ने कंघी कर रखी है। विद्वानों का मानना है कि यह योगी की मूर्ति जो ध्यानमग्न है, आंखों की दृष्टि उस योगी की आंखों की दृष्टि अग्रभाग, नाक के अग्रभाग पर स्थित है या गढ़ी हुई है या देख रही है, जिसको हम ध्यान मुद्रा भी बोल देते हैं। इस मूर्ति की जो मूछें नहीं है, इस मूर्ति की सिर्फ दाढ़ी है। इस मूर्ति शिल्प में नाक का अग्रभाग खंडित हो गया है और इस मूर्ति की ऊंचाई 10 इंच या फिर 19 सेंटीमीटर है। ये थी शैलखड़ी पत्थर, बलुआ पत्थर से बनी हुई कुछ मूर्तियाँ। अब हम बात करेंगे कांस्य मूर्तियों की। तो मोहनजोदड़ो से लगभग तीन कांस्य मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं, जिसमें युवा नर्तकी की मूर्ति विश्व प्रसिद्ध है, जिसको हम डांसिंग गर्ल या नृत्यरत महिला के नाम से भी जानते हैं। सिंधु वासियों को दो धातु के मिश्रण से तीसरी धातु बनाने का ज्ञान था, यानी कि वो कांस्य धातु बना लेते थे, जो कि दो धातुओं का मिश्रण है, तांबा और टीन। तांबा 90% होता है और टीन, जिसको रांगा भी बोलते हैं, वो 10% होता है। उनको मिलाने से कांस्य धातु का निर्माण होता है। कांस्य नर्तकी जो मोहनजोदड़ो से मिली है उसकी ऊंचाई साढ़े दस सेंटीमीटर है। यह मूर्ति नग्न अवस्था में है, इसके चेहरे पर कुरूपता दिखाई गई है। यह मूर्ति राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी हुई है। इस मूर्ति के हाथ बहुत लंबे दिखाए गए हैं शरीर के अनुपात में, इस कारण इसको कह सकते हैं कि अनुपातहीन है। दोस्तों, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, मेरे वीडियो का कंटेंट आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह के वीडियो अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक कर लें, और अगर इसके अलावा कोई दूसरा कंटेंट आप मुझसे पहले चाहते हैं तो उसके लिए कमेंट बॉक्स में मैसेज छोड़ दें। मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।